हेलो दगड़ियों, कन छो तुम? ठीक ही वेला तुम? मैं भी तुम तक सवाल पछोड़न ठीक ही वेला। स्वागत है तुम्हारे मेरे चैनल sunitauttarakhand में। बड़ो ते म्यार नमस्कार, छोटो ते म्यार ढेर सारा प्यार। दोस्तों कैसे हो आप लोग? होपफुली आप लोग सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मेरे चैनल का नाम है sunitauttarakhand, तो मैं बीच-बीच में उत्तराखंड के अपने डिश वगैरह लेके आते रहती हूँ आप लोगों के लिए। तो जैसे कि ठंड बहुत हो रही है, तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ उत्तराखंड की फेमस डिश Manduve Ki Roti Or Til Ki chutney के साथ चाय। तो मंडवे की रोटी जो होती है उसे रागी का आटा भी बोलते हैं, लेकिन हमारे उत्तराखंड में मंडवे का आटा बोलते हैं। मंडवे का आटा बहुत टेस्टी और गर्म भी होता है और बहुत खाने में स्वादिष्ट होता है। तो मंडवे की रोटी और तिल की चटनी का कॉम्बिनेशन बहुत लाजवाब होता है। तो मैं आज आप लोगों के साथ ये डिश शेयर करूंगी और I hope आपको ये डिश पसंद आएगी। तो चलिए बने रहे मेरे ब्लॉग में और फटाफट से आप भी देखिए कैसे बनाती हूँ मैं Manduve Ki Roti Or Til Ki chutney. चलिए फ्रेंड्स।
चलिए फ्रेंड्स फिर कर लेते हैं धनिया साफ। पहले इसके लिए धनिया साफ़ कर लेते हैं, क्योंकि आजकल धनिया ना, धनिया में रेत आ रही है और थोड़ा गंदा होता है। तो इसमें कुछ पत्ते गल भी गए थे धनिया के, तो मैं उनको साइड करके और इनकी जो जड़ें हैं वो तोड़ के साइड रख रही हूँ, क्योंकि ये मैंने मिक्सी में ही पीसना है। तो मैं सिर्फ जड़ जड़ इसकी काटती हूँ और बाकी के सारा जो डंडी समेत जो होता है मैं पूरा ही चटनी में डालती हूँ। मैं पत्तियाँ अलग नहीं करती हूँ। तो पत्तियाँ नहीं, इनकी डंडियाँ भी अगर आप डालेंगे ना तो डंडियों का भी स्वाद बहुत ही टेस्टी आता है धनिया का। तो बस यहाँ पे मैं सबसे पहले चटनी के लिए तैयारी कर रही हूँ, तो उसके बाद आगे की तैयारी चलती रहेगी। पहले धनिया साफ़ कर लेते हैं, क्योंकि ये थोड़ा <laughs> डिफ़िकल्ट होता है धनिया साफ़ करना, क्योंकि इसमें गली हुई पत्ती अलग करना होता है, थोड़ा इनको अच्छे से मतलब सही करना होता है। इसलिए मैंने सारे पहले धनिया ही साफ़ करा पहले मैंने। तो सबसे पहले काम मेरा ये हो गया, सारा धनिया साफ़ यहाँ पे। उसके बाद फ्रेंड्स ये देखिए ये तिल है। तो फ्रेंड्स वैसे जो हमारे गांव का तिल होता है वो हल्का ब्राउन और ब्लैक मिक्स होता है, बट मेरे पास गांव का तिल नहीं था तो मैं यहीं से मार्केट से ख़रीद के लेके आई थी। तो ये है वाइट तिल, लेकिन वाइट तिल की चटनी भी अच्छी होती है, ये भी बहुत टेस्टी होती है। तो मैंने ये प्लेट में निकाल लिया ये देखने के लिए कि कहीं इसमें कुछ कंकड़ वगैरह तो नहीं है, बट ये तिल इतनी साफ़ था, मतलब इतना साफ़ था कि इसमें कुछ भी नहीं था और क्लीन बिल्कुल कुछ भी नहीं था। अब इसमें मैंने रख दिया पैन गरम करने के लिए, क्योंकि तिल की चटनी बनाने से पहले हमें तिल को थोड़ा सा भूनना पड़ता है, तो नहीं तो कच्चे से अगर हम बनाएंगे तो उसकी स्मेल आती है और अच्छी नहीं होती है। तो तिल की चटनी हम जब भी आप लोग बनाई या हम मैं बना रही हूँ तो हमें सबसे पहले इसे ब्राउन करना है। तो ये इस तरीके से मैं इसको भून रही हूँ यहाँ पे, ये देखिए।
इस तरीके से मैं इसको भून लूँगी अच्छे से और मतलब इतना भूनना है कि ये ब्राउन हो जाए और हल्का हल्का सा मतलब इसका कलर आने लगे। तो ये देखो यहाँ पे हल्का हल्का आने लगा है कलर और ये चटकने भी लग जाता है जब ये भुनने लग जाता है। तो ये फ्रेंड्स सारे तिल मैंने भून दिए हैं। देखिए इस तरीके से आपको भूनना है ये। ये देखो आप देख सकते हैं मैंने किस तरीके से भुना है। बस जब इतना ये भुन जाए तब इसको आप निकाल के एक प्लेट में ठंडा कर ले। तो मैंने प्लेट में इसको रख दिया है और उसके बाद मैंने यहाँ पे लहसुन और हरी मिर्च तो काफ़ी ली है, मैंने लहसुन भी काफ़ी लिया है क्योंकि जो लहसुन और हरी मिर्च का जो टेस्ट होता है वो बहुत ही इसमें लाजवाब होता है, तो ये तो ज़रूरी चाहिए हमें। तो मैंने मिक्सी जार में तिल डाल दिया है। ये देखिए सारा तिल मैंने इसमें डाल दिया पीसने के लिए। उसके बाद मैंने जो हरी मिर्ची और मैंने थोड़ा तीखा बनाया है तो मैंने मिर्ची दो तीन एक्स्ट्रा डाली है और लहसुन भी मैंने अच्छे मात्रा में डाली है क्योंकि लहसुन वैसे भी सर्दी में अच्छा होता है तो टेस्ट भी अच्छा आता है। बाकी मैंने धनिया धनिया पत्ता डाल दिया है इसमें जो साफ़ करे हुए थे, तो मैंने जितना साफ़ करा था उतना सारा नहीं डाला है, धनिया मैंने थोड़ा सा कम डाला है क्योंकि अगर धनिया मैं थोड़ा कम डालूँगी तो इसमें तिल का टेस्ट आएगा, अदरवाइज़ धनिया ज़्यादा हो जाएगा तो टेस्ट मर जाएगा, तो इसलिए मैंने धनिया कम डाला है। उसके बाद मैंने डाल दिया है इसमें नमक और इसमें अब मैं डालूँगी थोड़ा सा पानी ताकि जो वो है दाने हैं तिल के वो थोड़े से पिस जाए अच्छे से। तो मैंने थोड़ा सा पानी डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है। और अब मैं इसको पीस लूँगी यहाँ पे। ये देखिए इसलिए इसलिए नहीं, इस तरीके से मैंने पीस लिया है फ्रेंड्स इसको और ये अच्छे से पीस रहा है यहाँ पे। और तिल की चटनी की खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही थी। और मैं सच बता रही हूँ, अगर आप लोग नहीं खाते हैं ना, आप एक बार मेरे इस रेसिपी की जो तिल की है इसको ज़रूर ट्राई करना, आप ना सच में उंगलियां चाटते रह जाएंगे। जो लोग नहीं खाते हैं, जो पहाड़ी है उनको तो पता ही है कि ये तो होती ही टेस्टी है, बट जो नहीं खाते ना वो भी खाते रह जाएंगे सच में। तो चटनी बहुत अच्छे से पिस गई है, ये देखिए बहुत ही दरदरी वाली चटनी पिसी है, बिल्कुल ही पतली भी नहीं करी मैंने, हल्की दरदरी सी और बहुत टेस्टी होती है खाने में। अब निकाला है मैंने यहाँ पे मंडवे का आटा जो कि ब्लैक कलर का होता है हल्का, तो इसे रागी का आटा भी बोलते हैं। रागी का आटा तो आपने सुना होगा, तो हमारे यहाँ इसको मंडवे का आटा बोलते हैं और क्वाद का आटा भी बोलते हैं, लेकिन मंडवे का आटा लोग ज़्यादा बोलते हैं। तो इसमें आप सफ़ेद आटा मिलाएंगे क्योंकि सफ़ेद आटा मिलाने से क्या होता है ना, इसकी रोटी टूटती नहीं है। अगर हम सिर्फ मंडवे का आटे का रोटी बनाएंगे तो वो आटा गुनता नहीं है और ना रोटी बनती है, टूटने लग जाती है। तो इस तरीके से मैंने दोनों आटा मिक्स करके, मतलब ज़्यादा आटा मंडवे का और थोड़ा सा आटा गेहूं का मिक्स करके गूंद लिया अच्छे से और बहुत सॉफ्ट आटा लगा है। मतलब आटा जो मंडवे का था वो भी बहुत अच्छा था। तो मंडवे का आटा भी मैं यहीं मार्केट से ख़रीद के लाई थी। अब तो सब अवेलेबल है, हर जगह में हर चीज़ मिल जाती है। सबसे अच्छी बात यह है कि हम मतलब अपना दिल नहीं मारते, हमें हर जगह में हर चीज़ मिल जाती है। तो यहाँ पे मैंने आटे को अच्छे से गूंद के रख लिया है, सॉफ्ट, बिल्कुल इतना सॉफ्ट गूंदा था आटा।
क्योंकि आटा ही बहुत अच्छा था, इसलिए गूंदा भी बहुत अच्छा था। तो ये देखिए ब्लैक कलर का लग रहा होगा आपको, तो ये आटा ब्लैक ही होता है। तो अब मैं बनाऊंगी रोटी। तो रोटी कैसी बनानी है कि हमको थोड़ी सी मोटी रोटी बनानी है, पतली रोटी नहीं बनानी है। और धीरे धीरे बेलना है इसको, क्योंकि अगर हम तेज़ बेलते हैं या पतले पतला बेलते हैं तो वो टूटने लग जाता है। तो थोड़ा सा हैवी बनाना है हमको, ताकि खाने में अच्छा हो ये। तो इस तरीके से मैंने मोटा मोटे मोटी रोटी बनाई है यहाँ पे। तो इस तरीके से मैं बना रही हूँ यहाँ पे रोटी, देख सकते हैं आप। तो ये रोटी बन गई है यहाँ पे। और ये जो घी है, ये घी भी मैंने खुद ही घर पे बनाया है। मतलब कि दूध जो हमने लगा रखा है वो मलाई जो होती है, तो मैं बाहर से घी कम ही लाती हूँ। तो मैं जो भी जितनी भी मलाई निकलती है घर पे ही घी बना देती हूँ। तो हम इस तरीके से कभी कुछ स्पेशल रोटी हम रेगुलर नहीं खाते हैं, तो कोई स्पेशल जैसे मंडवे की रोटी बना ली या मक्के की रोटी बना ली तो उसमें हम घी लगा के खाते हैं। तो ये मैंने घी लगा दिया देखो अच्छे से, और रख दी है मैंने चटनी कटोरी में। तो मैंने यहाँ पे चाय नहीं रखी है क्योंकि सृष्टि चाय नहीं पीती है, तो पहले मैं सृष्टि को ही दे के आऊँगी।
तो फ्रेंड्स, सृष्टि खा के बताएगी कि चून की रोटी घी के साथ और चटनी के साथ कैसी हो रही है। और ठंड में ऐसे कंबल के अंदर बिस्तर से उठ के सीधा अगर किसी को ऐसा ब्रेकफास्ट मिल जाए तो क्या ही बात है फ्रेंड्स, क्या बताएं।
अच्छा हो रहा है, टेस्टी।
हम्म
टेस्टी हो रहा है।
तो फ्रेंड्स, ये है हमारी फेमस डिश उत्तराखंड की Manduve Ki Roti, जिसको रागी का आटा बोलते हैं, वो है ये Manduve Ki Roti Or Til Ki chutney. सो फ्रेंड्स, लीजिए बन के तैयार हो गई है Manduve Ki Roti, Til Ki chutney और साथ में चाय। तो थोड़ा लाइट की कमी है तो थोड़ा धुंधला धुंधला वीडियो आ रहा है, लेकिन प्लीज वीडियो बहुत दिल से बनाई है, आप लोगों के लिए बहुत मेहनत करके बनाई है। और ये देखिए घी में लगी हुई रोटी, ये देखिए, और ये तिल की चटनी, ये देखिए, ये देखिए, और ये चाय। तो सच में ये बहुत डिलीशियस है, बहुत खाने में लाजवाब है। तो बस अब मैं बनाने वा-, बनाने वाली बना लिया है, खाने वाली हूँ, ठंडा हो जाएगा जल्दी से। तो फटाफट मैं जा रही हूँ खाने के लिए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कर देना। Bye bye, take care.